Now we will see what are the key facts about child health and overview. देखिए, जब हम ECEC की बात करते हैं तो एजुकेशन के साथ साथ केयर भी शामिल है। तो अब जो ट्रेंड आ रहा है वो ये है कि हम बच्चों की सेहत के बारे में भी मुकम्मल तौर पर आगाह हों, प्रिवेंटिव मेजर्स ले सकें और उनकी हेल्प कर सकें। हम ये देखते हैं कि children aged 0 to 18 years today face a host of new threats linked to climate change, pollution, harmful commercial marketing, unhealthy lifestyles and diets, injury and violence, conflict, migration and inequality. पहले से जो थ्रेट्स हैं दुनिया के अंदर बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। वॉर्स के नतीजे में, कॉन्फ्लिक्ट्स के नतीजे में बच्चे जो हैं वो मुख्तलिफ़ मुल्कों में माइग्रेट हो रहे हैं, या पॉल्यूशन बड़ी बढ़ गई है। पहले इतनी व्हीकल्स कहाँ थीं जो आए रोज़ व्हीकल्स उसमें शामिल होती हैं। फिर हम देखते हैं कि जो टीवी रेडियोज़ पे एड्स आते हैं वो पहले कम थे, अब तो छोटी छोटी चीज़ों के जो हैं वो एड्स आते हैं और उनमें से कुछ आ, इस तरह के भी होते हैं जो गलत इन्फॉर्मेशन दिखा रहे होते हैं कि एक चीज़ आपकी नुकसानदेह है सेहत के लिए, और वो उसको बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखाने की कोशिश करते हैं। तो ऐसी सूरत में हमारे बच्चों के जो सर्वाइवल के मसाइल हैं वो भी पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ गए हैं। So survival is just one of many issues relevant to children's health. In 2016, at least 250 million children were not able to reach their full physical or psychological development. तो देखिए ये 43% बनते हैं कि आप ये देखिए कि 250 मिलियन बच्चे जो हैं वो इस काबिल ही नहीं थे कि वो ज़िंदा रह पाते या उनके मेंटल या फिज़िकल डेवलपमेंट एट पार होती जो नॉर्मल पैटर्न पे है। इसके अलावा 2019 में हमने ये देखा कि नेगलेक्ट और अब्यूज़ के केसेस पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा हुए। तो ये सारे थ्रेट्स जो हैं ये बच्चों की सेहत के लिए, उनकी सर्वाइवल के लिए और ज़ाहिर है फिर उनके एकेडमिक्स पे भी बुरा असर डालते हैं। अब ये जो बहुत ज़्यादा बड़े थ्रेट्स हैं इस वक्त, उनमें से सबसे ज़्यादा एनवायरमेंटल थ्रेट्स हैं, जिसमें आप देखते हैं कि जी अनहेल्दी एमिशंस हैं, ऐसी रेज़ हैं हवा के अंदर, फ़ज़ा के अंदर, पॉल्यूशन है, आप देखिए कि ग्लोबल वार्मिंग है, ऐसे बहुत से फिनोमेना हैं, ज़लज़ले हैं और सैलाब हैं, ये पहले से ज़्यादा जो दिन आता है पहले से ज़्यादा। वजह इसकी ये है कि बैलेंस जो है वो कम हो चुका है। पहले जो जंगलात थे वो कट गए और जो ज़राअत के लिए जगह खाली थी वहाँ पे हाउसिंग सोसाइटीज़ बन गए हैं, वहाँ पे शहर आबाद कर दिए गए हैं। तो बहुत सी ऐसे जगहें जो पहले हमें वसाइल मुहैया करती थीं, ताज़ा हवा मुहैया करती थीं, अब वो नहीं रही। तो ज़ाहिर है हमारे बच्चों को अब पहले की निस्बत जहरीली हवा सूंघनी पड़ती है, जहरीला पानी पीना पड़ता है और जब वो बाहर निकलते हैं तो उनको इस तरह की सांस की बीमारियां भी होती हैं। फिर कुछ तरक्की याफ्ता ममालिक में या कुछ तरक्की पजीर ममालिक में भी, हम में भी जो बेहतर क्लासेस के लोग हैं उनके यहाँ ओबेसिटी जो है वो और दूसरी नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ेस जो हैं वो बड़ी बढ़ रही हैं। फिर injuries, violence and conflict. Injuries में सबसे ज़्यादा जो इंजरी आ रही है वो है रोड इंजरीज़। देखिए बच्चे, इतनी ट्रैफिक ज़्यादा हो चुकी है कि जब बच्चे ज़ाहिर स्कूलों के लिए जा रहे हैं, किसी और मकसद के लिए सड़कों पे आए हैं, तो कितने ही एक्सीडेंट्स हो रहे हैं। और जब बच्चे अकेले भी सम टाइम सफ़र कर रहे होते हैं, सड़क पार कर रहे हैं या इस तरह का कुछ, जैसे मैन होल्स खुले हैं, तो ये इस तरह की बहुत इंजरीज़ जो हैं वो पहले से ज़्यादा हो चुकी हैं। तो अब ये जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, इन्होंने ऐसे बहुत से प्रोजेक्ट्स और ऐसे प्लान्स पूरी दुनिया के मुल्कों को दिए हैं कि वो अपने बच्चों की सेहत के लिए कुछ ऐसे इकदामात करें कि ताकि ये जो इतनी ज़्यादा थ्रेट्स हैं और इतने ज़्यादा जो डेथ्स हो रही हैं या डेवलपमेंटल जो प्रॉब्लम्स हो रहे हैं उनको सॉल्व किया जाए। तो जो हू है वो अपने पार्टनर या मेंबर स्टेट्स के साथ काम करता है और इन्होंने ख़ास तौर पे जो एस डी जी थ्री गोल है which aims to end preventable deaths of newborns and children under five by twenty thirty. अच्छा, ये तो हम बच्चों की बात कर रहे हैं जो दुनिया में आ चुके हैं। तो ऐसे बहुत से बच्चे जो अभी दुनिया में आए भी नहीं, वो अपनी मदर की हेल्थ की वजह से, बैड हेल्थ की वजह से, बैड एनवायरनमेंट की वजह से दुनिया में आने से पहले ही रुखसत हो गए। तो अब वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का इस सिलसिले में बड़ा रोल है कि पूरी दुनिया के अंदर जो न्यू बॉर्न की, जो मतलब अभी बच्चा पैदा नहीं हुआ या नया पैदा हुआ है, पैदाइश के बाद उसकी डेथ हो जाती है, उन फैक्टर्स पे काम करने के लिए उन्होंने पूरी दुनिया में प्लान भी बनाए हैं और मुआहदे भी किए हैं ताकि जो न्यू बॉर्न हैं उनकी सेहत के लिए काम किया जा सके। तो ऐसी सूरत में बहुत से रेजोल्यूशंस, अब तक तीन चार रेजोल्यूशंस ऐसे आ चुके हैं, तकरीबन पाँच साल पहले, दस साल पहले ऐसे रेजोल्यूशंस आए हैं कि हम अपने न्यू बॉर्न के जो उनका जो उनके सेहत के यानी फैसिलिटीज़ हैं वो बढ़ा सके, ख़ास तौर पर हॉस्पिटल्स के अंदर, फिर माओं की अवेयरनेस के ज़रिए, और फिर ऐसे बहुत से बर्थ सेंटर्स जहाँ पे गायनी सेंटर्स हैं जहाँ ख़वातीन बच्चे जन्म दे रही हैं, वहाँ पे उन बच्चों की हिफाजत के लिए मुतासर जो है वो अच्छे इकदामात जो है वो किए जा सके। तो मजमूई तौर पर हम ये देखते हैं कि सेहत के मसाइल अब बच्चों के पहले से कहीं ज़्यादा हैं, एनवायरनमेंट में आने से पहले भी और एनवायरनमेंट में आने के बाद भी। तो इनके बारे में भी ज़रूरी इकदामात करना ज़रूरी है।